गुद मॉर्निंग एवरीवन वेलकम बेक टो मैं चैनल मिसिस भाटिया व्लॉग्स कैसे हो आप सबाई होप आप लोग बहुत ही अच्छे अंगर आप लोगों की ब्लेसिंग से मैं भी बहुत ही अच्छी हो तो यहाँ पे मैंने लगाई वी थी मशीन कपड़े वगरा धूल तो अब इसे कर रही हूँ ड्रायर में ट्रांसफर और आज एक ही लोड में सारे कपड़े दूल गयते हैं अज बहुत ज़्या नहीं थे क्योंकि अभी मैंने बहुत जल्दी फिर वापस से मशीन लगा ली क्योंकि कपड़े फिर इकठे हो जाते हैं तो खुद कोई लोड है और आज बहुत जल्दी मेरा काम भी हो गया था मतलब 11 तक मेरा सारा काम निपड़ गया था क्या पाइप को मैंने इस साइड ट्रांसफर कर दिया कि थोड़ा भी सर्फ वगर रहेगा तो वो निकल जाएगा अब ट्रायर से कपड़े निकाल कर आप जाके बैलकनी में फै दे दिया क्योंकि व्लॉब फिर बहुत ज्यादा लंबा हो जाता है तो बस अब बाल्टी में डाल लिया है और दो बार में करके सारे कपड़ों को ले जाओं भी बैलकनी में डाल दूगी तो अब देख सकते हो अभी शायद सारे 10 बजे का टाइम हो रहा होगा मॉर्निंग और धूप कितनी अच्छी खासी है तो इतने देर तक ना आज मेरा सारा काम नहीं पड़ गया था तो केसी केसी दिन जल्दी काम हो जाता तो बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है और धूप भी बहुत अच्छी खासी थी तो कपड़े भी फटा-फट से सूख गये थे औ और मोटे मोटे कपड़ों को मैंने इधर रेलिंग पे टाल दिया ताकि क्योंकि सीधी दूप आती है और पतले-पतले कपड़ों को मैंने रस्तियों में डाल दिया है बस इसी तरीके से अपना काम भी होता जाता है और अपना व्लॉग भी बनता जाता है तो मैंने इस साइ कपड़े उधर चिम्टी लगाने के बावजुद बैलकनी से नीचे गिर गया है तो अब आ गई हूँ बैटशिट वगरा को फैलाने के लिए तो आज बैटशिट वगरा भी मैंने चेंज करी हुई थी तो इसलिए मैंने साथ ही साथ धो भी दी और हवा देखो कितनी तेज है कि अगर मतलब गलती ना करो चिम्टी लगा करना तो कपड़े सी दे नीचे जाएंगे बहुत तेज हवा थी और रस्तियों की वज़े से मुझे काफी हेल्प हो जाती है मतलब रेलिंग पे नहीं तो इतना भर-बर के रेलिंग पे डालना होता था और बार-बार पलटना प तो तुरांती दूद गरम किया था मैंने इसी वज़े से पी लेती हूँ और अपना काम वाम निपट भी गया और अबाराम से बैठकर करेंगे अपना नाश्ता तो यह रहा भी आज का मेरा नाश्ता मुझे लैंच भी बनाना है तो देखते हूं आज लैंच में क्या बनता है आज भी पालक-पालक ही रखा भी फिर्ज तो देख आज क्या बनाते हूं तो अब आगई हूं यहां पर लुट बनाने के लिए यहां पर आलू کا चोखा तो डाल में हमें ने आलू को डाल दिया था और इधर साइड माइं मंगफली को रोस्ट कर रही हूं इसकी चट्प लगती है और गैस को बनने ही किया अब उसी में मैंने फिर ऑईल डाला और हिंग जीरे का तड़का दे कर प्याज डाल दिया डाल पालक बनाने लगी हूँ और आज मैंने चनी की डाल में पालक को एड़ किया है ऐसे मैंने मसर की डाल वगर मैं बनाती हूं मूंग की डाल में तो आज मैंने चने की डाल में बनाई है वो भी बहुत ज़ादा यमी बनी थी तो फटाफट से मैंने यहां पर प्यास को कर दिया है एड़ और यहां पर मैंने जार में लसन अधरक और मिर्च का पेस्ट बनाकर रेड़ी कर लिया था और साथ ही साथ यहां पर टमाटर को गट के भी जार में डाल दे रही हो ताकि एक साथ साहरा कुछ अड़कर दो और तो जब किचन में गुस्ती हो तो फुल ऑन एनरजी के साथ गुस्ती हो ताकि एक मिनट भी बिना विस्ट की अपना सारा काम निप्टा लो फटा फट से ब्लूटूथ हमेशा लगा करी रखते हैं क्योंकि गाने भी सुनते रहती और काम भी होता रहता है यहां पर मैं आपको लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा से पानी भी जार में डालके एड़ कर दिया तो इसे मुझे दोने में इजी पढ़ता है तो फाइनली या बुतर मसाली भी भून रहा है यहां पर मैं लसं शिल चुल चुल लासं किसलिए मुंगफली की चटनी बनाने के लिए अब आप स करके फिर वापस से दो लिया था ताकि वधू थंडी हो जाए चार से पांच ले संगी कलियान है एक मेर्च लिया है और जयाधा मिर्च नहीं लिया क्योंकि ये वाली मिर्च ना थोड़ी तीखी है थोड़ा सा टेस्ट के अकॉरिंग लिए वाधर को तो यह एक बार में न तो अब हम लोग इसे कर लेंगे बावल में ट्रांसफर ताकि मिक्सर जार हो जाए खाली और इसे दोने में टाल दू और इस तरीके से चटनी बनकर हमारी तैयार है और यह भी बहुत जादा तीखी और चटपटी बनती है अगर आप इसमें और दो तीन मिर्च आड कर दोगे बहुत जादा अच्छी लगेगे लेकिन मेरे हस्बिन उतनी स्पाइसी खाते नहीं है और मुझे भी जादा नहीं खाजाता मुझे नॉर्मल तीखा पसंद है तो इसी वज़े से अभी यहां पर स्लैप को भी हाथो हाथ क्लीन करती वी जाओंगी नाइफ को भी साइड तो मसाले पूरी अच्छे तरीके से भुन गए है और इस तरीके से चलाते हैं कि टमाटर पूरे गल जाए अब यहां पर दाल पालो को मैंने एड कर दिया है और किती सुंदर लग रही है ना बहुत जादा टेस्टी भी लग रही थी अभी मेरे घर में पालक इतनी पड़ी भी थी ना कि मैं पालक की डिली नहीं नहीं रेसिपी बना रही हूँ आपने देखा होगा मेरे पिछले व्लॉग में खैर यह सब हल्दी भी होती है तो यहां पर देखो चोखा चक्टनी चावल सब कुछ बन कर हो गया है तयार अब यहां पर दाल बन रही है मेरी उसके बा पर बरतन को वाश कर लेंगे जो भी शेक वगरा के जार थे कुकर वगरा जो खाली हुए उन सभी को वाश कर लोंगी अच्छे से तो बस यही होता है जब भी किचन में आती हो तो अपना काम निप्टाते वी जाती हो ऐसा नहीं कि इकठे बरतन मैंने छोड़ दिया फिर श सट की आप देख पा रहे होंगे तो यहां पर बहुत दिक्कत हो जाती है बीच-बीच में कैमरे को ओन करना ओफ करना और ज्यादा फिर लंबी क्लिप शुट हो जाती है न तो फिर मेरी मेमोरी वगरा फूर लो चुकी है तो बहुत दिक्कत हो जाती है तो बार-बार ऑन- तो यहां पर दाल बन जाएगी उसके बाद फिर इसे हटा कर अच्छे से गैस को पोश लोगी जब तक एक साइट का बढ़नर साफ कर लेती हो तो इधर का हो गया है तो इधर का काम ने पड़ जाएगा उसके बाद उधर साइट साइट के जो मार्बल वगर है वो सब को कर ले बंद अब इस साइट के बी बंदर को अच्छे से पूरा क्लीन कर लोगे साथ ही साथ स्लैब वगरा को पूरे अच्छे तरीके से मैं क्लीन कर लोगे और यहां पे विंडो को भी बंद कर दिया है क्योंकि हवा इतनी साद तेज चल रही है अपने आप खुलती है बंद होती पर इसलिए और दोपैर में सोच आती हो ना खुलती रहेगी पटकाती रहेगी खूट-थुछ सिलिए फिर मैंने बंद कर दिया अब यहाँ पर स्वाहभ को मैwnें शुerus लफूटऑ सदिया है क्लीन यहाँ यहाँ काम क्लीन और ना केकेक हुआ सब थोप थुछ nauc करना रह गया है अब दूप देख सकते हो बहुत ही जबाग धूप है और कपड़े जब हवा से कैसे उड़ गया है चिम्ती ना लगाना तो एक पर में उड़ के सीधा नीचे और किते बार तो मेरे कपड़े नीचे गए भी यह कभी चिम्ती भी जी रही है कभी कपड़े घर तो फिर से लाइक उसे धोकर डारना पड़ता है तो सोटर में जा रहे हूं थोड़ा जी इंस वगर को पलट देती हो जो बेट शीट वगर को सूख ही गई होगी इंपको हटा देती है इतनी तेज दूप में कपड़े क्या इंसान सूख जाए तुलसी पादे का कुछ अठ हस्बिन आजाते तो ठीक है फिर साथ में लंच कर लेंगे और अगर नहीं आते हैं तो फिर मैं दो बज़े कर लूँगी लंच क्योंकि भूख भी लगी है और काम तो खेर सारा कुछ हो ही गया है और बचारी हो ये वाला व्लॉग को एडिट करूंगी और एक व्लॉग हमारी यूटीब फैमिली में मैं चाहते हूं जल्दी से वन के हो जाए और बस जितनी जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो कि उतने ही ज्यादा व्लॉग साएंगे उतने ही ज्यादा एक्टिव रहूंगी मैं और डेली अपडेट आपको देखने को मिलेगा तो चलो अब ज जल्दा हवा की वज़े से चिम्टी समय थी उदर चले गई तो फिर मैंने कपड़ों को एक साथी हटा लिया और सारे अलमुस्ट सूकी गयते बस जीन्स थोड़ी सी गिली थी अंदर साइट से तो मैंने उसे फिर पलट दिया और उसे छोड़ दिया था बाकी जितने भी कर साम के भरोसे क्या ही करूं तो यहां पर कपड़ों को फोल्ड करते हैं जो उस कमरे में जाएंगे गये हुए और जो इस कमरे में 211 दिया पल दियायंगे तो इस त competit vrk छسم को पूरा आए ना आए वो बात की बात है तो मैं मिल रही हूँ आप से शाम में अभी टाइम हो रहा है साड़े साथ और ये वाला व्लॉग एडिट कर रही थी तो मैंने सचा कि चलो इस व्लॉग को अप एंड कर देती हूँ ज्यादा लंबा ना करते हुए क्योंकि दोपहर का सारा काम आपने देखी लिया उसके बाद हजबन ने कहा था कि आऊंगा लेकिन आए नहीं फिर मैंने लंज गर्ण कर लिया था उसके बाद जीते लंज के जो परतन बगर थे वह बस जादा तो थे यह नहीं पहले तो सारा बरदन मैंने वाश करी लिया था फटा-फट से खानों ना दीन की दाल पालक भी है तो इसलिए और अलुको भी की सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना कोमेंट के दूजरू बताना आपको आज का व्लोग कैसा लगा और फटा फट से सब्सक्राइब कर लो गरा फर्स टाइम देख रहे हो तो चैनल को बिना सब्सक्राइब किय मत जाएगा और साथी साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस किजेगा ताकि जब भी वीडियो डालू सबसे पहले आप देखो अपना प्यार दो अपना ओपिनियन दो पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है अपना ओपिनियन मुझ तक पहुचा सकते हो ताकि अगर व्लोग म मैं उसे सुधार कर सको तो चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लोग में किसी नई रेसिपी के साथ तो तब तक के लिए ठेक क्या टाटाओ बाई बाई और लव यरसेल्फ ऑलवेज